ओके, हेलो चैटर्स, माइनेम इस रूइत और यूर वाचिंग रसल चैटरो तो गाईज आज की इस एपिसोड में हम बात करेंगे WWE के PPV Hell in a Cell के बारे में जहां मैं देखने को मिले कुछ जबर्दस मैच इस तो इस एपिसोड में उन सभी मैचिस और उनके रिजल्ट के बारे में बात करने वाले है सबसे पहले बात करें किक अफ शो की जो था चैट गेबल, शेल्टन बेंजामिन वर्सिस हाई ब्रोस के बीच तो मैच ठीक ठागी था है जब शेल्टन बेंजामिन और चैट गेबल ने पावर बाम आप नेक बेर करके कॉमबो के साथ इस मैच को जीत लिया अगला मैच टेग टीम चैंपेंशिप के लिए दा उसोस वर्सिस दा न्यू डे के बीच तो मैच बहुत ही अच्छा रहा है है हलना सैल के अंदर में मैच देखने को मिला जो मैच याद के जाएगा लाटी देंटो के लिए मतलभ गेंडो स्टीक्स के लिए जहां दा उसोस ने न्यू डे को और दा निू डे ने ऊसोस को लेकिन मैच का हंद कुछ इस तरह से हुआ है जब दा उसोस ने बीगी को डबल स्प्लैस लगाया लेकिन जब वो पिन कर रहे होते हैं तो भी वहाँ पर Xavier Woods आकर पिन को ब्रेक कर देते हैं उसके बाद वोने फिर से Candlestick से धूनते हैं और फिर उन्हें भी Double Splash लगा कर इस मैच को जीत जाते हैं और यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं New Tag Team Champion The Usos नेक्स्ट मैच The Viper Randy Orton vs. Rusev की बीच तो मैच यह भी काफी अच्छा रहा है यहाँ पर हमें Rusev की तरफ से सूपर के एक जबर्दस देखने को मिल जो उन्हें रिंग साइट पर लगाई Randy Orton को लेकिन मैच का नेतिज़ा यहाँ निकला Randy Orton के पक्ष में जब उन्हें एक जबर्दस आर्कियों के साथ Rusev को पिन करके इस मैच को जीत लिए और personally मैच मैच से काफी खुज हुआ नेक्स्ट मैच United States Championship के लिए टाइड इलिंजे वर्सिस Baron Corbin वर्सिस AJ Styles के बीच तो यार बहुत ही जबर्दस मैच रहा है तीनों ही रेस्लर ने कोई भी कमी नहीं छोड़ी इस मैच में लेकिन मैं सबस्याद हैं यहाँ पर इंप्रेस हो आप Baron Corbin से AJ Styles को तुम जानती ही वह अच्छे रेसलर लेकिन इस मैच में Baron Corbin ने भी काफी अच्छे मूब समय दिखा है लेकिन मैच का नदिजिए कुछ अलगी तरीके से निकला जब AJ Styles ने टाइड इलिंजर को फिनोमेनल फोराम हिट के लेकिन जब वह पिन करने जा रहे होते हैं बीच में Baron Corbin आकर AJ Styles को बार फैक देते हैं और टाइड इलिंजर को पिन किया के लिए जिंदर महल वर्सजिस के नाकामुरा के बीच तहीं मैच काफी अच्छा रहा है यहां पर जबर दस इंटर देखने को मिले शिंजिक नाकामुरा से मैच में मोम्में ऐसा भी आया जब सिंचिके नाकामुरा लगा दिया लेकिन रेफरी रिंग से काफी दूर तो वहां पर कोई भी काउंट नहीं कर पाया इसके बाद जब रिंग में आते हैं तो जिंदर मैल पिन ब्रेक कर देते हैं रोब ब्रेक के जरीए और इसके बाद जिंदर मेल अपना फिनिशर लगा कर शिंचे के नाकमरों का इस मैच को हरा देते हैं अगला मैच रहा बाबी डॉल जिगलर को रोल अप पिन करके इस मैच को जी जाते हैं और इसके बाद जब वो सेलिबिरेट कर रहे होते हैं इसके बाद पीछ से डॉल जिगलर आकर उने अपना फिनिशर जिग जाग दे देते हैं और इसे देखकर ही लगता है कि रैवली जब बहुत आगे तक जा सकती है इसके बाद आया है हैलने सेल का मेन इवेंट जो मैच था केविन ओवन्स वर्सिस शेन मिकमेन के बीच तो यह मैच को बताने के लिए वर्स भी कम पढ़ जाएंगे से डिस्क्राइब करने के लिए कि हर दो तीन इनिट में ऐसा मूब देखनी को मिल रहा था जो किसी फिनिशर से कम नहीं था तो मैच स्टार्ट होने से पहले ही मतलब रिंग बजने से पहले ही शेन मिकमेन जाकर बहार ही अटेक करने जाते हैं केविन ओवन्स पर इसके बाद दोनी रैसलर रिंग में आते हैं और केविन ओवन्स प्लैश लगा देते हैं शेन मिकमेन को इसके बाद Shane McMahon भी शूटिंग स्टार प्रेस लगाते हैं लेकिन मिस हो जाता है क्योंकि Kevin Owens वहाँ से हट जाते हैं इसके बाद Kevin Owens ट्राइ करते हैं अपने finisher पॉप आप पाउर बॉम देनी कि लेकिन वो काउंट हो जाता है एक आम बार में इसके बाद दोनी रैसलर बाहर जाते हैं और Kevin Owens Shane McMahon को उसी तरह से टेबल पर रख देते हैं जिस तरह से Shane McMahon ने Undertaker के उपर ड्रॉप किया था लेकिन Kevin Owens ऐसा नहीं कर पाते हैं वो इतनी ताकत नहीं जुटा पाते कि वो वहाँ से कूच जाएं इतने में Shane McMahon भी उपर आ जाते हैं और फिर हमें हैलने सेल में टॉप पर बहुत ही जबर्दस फाइट देखने को मिलती है जहां पर Kevin Owens सूपर के पावर बॉम और Shane McMahon भी काफी सारे जबर्दस मूव दिखाते हैं इसके बाद दोनी रैसलर से नीचे आ रहे होते हैं लेकिन न करने जो ने अंडरेकर के साथ किया था लेकिन इस बार भी Kevin Owens हट जाते हैं सैमी जेन की मदब से बीच में भाख के आकर सैमी जेन उन्हें हटा देते हैं और Shane McMahon गिर जाते हैं अनाउंस टेबल के उपर इसके बाद दोनी रैसलर सेंट मिकमैन और Kevin Owens इधर उधर पढ़े रह है जिस मैच को आप देखे ही ज्यादा मजा ले पाएंगे तो गाइस वीडियो कैसे लगे लाइक जरू करना और कामेंट बताना कि आपको शेंड और Kevin Owens का ये मैच कितना ज़्यादा जबरदस्त लगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ इस बैल आकन को भी प्रेस कर कर दीजिए ताकि आपको ऐसी डवली की अपडेट्स न्यूज रूमर्स सारी इस चैनल पर मिलती रहें सो सी यो गाइस इन मैं नेक्स्ट वीडियो